सबसे पहले आपको गूगल पे जाना है। गूगल पे जाने के बाद में आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको नज़र आएगा। यहाँ पर गूगल वाले ऑप्शंस में आपको टाइप करना है ए ई पी एस पे। जैसे ही आप A E P S पे टाइप करते हैं, कुछ इस तरीके की वेबसाइट आपको नज़र आती है।
Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.
यहाँ पर आप देख सकते हैं वेबसाइट का ऑप्शंस आपको मिल जाएगा। देन आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप यहाँ क्लिक करते हैं, क्लिक करने के साथ साथ आपको कुछ इस तरीके का यहाँ इंटरफेस आपको नज़र आ रहा है।
Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.
आप देख सकते हैं यहाँ पर साइन अप का बटन आपको नजर आएगा। आपको इस साइन अप वाले बटन पे क्लिक करना है। अगर आपके पास पहले से ही यहाँ पर यूज़र आईडी है तो आप लॉगिन पे, आप एजेंट लॉगिन पे आप क्लिक कीजिए। अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हैं, ठीक है, तो आपको साइन अप पे आपको क्लिक करना होगा। तो सबसे पहले मैं साइन अप पे क्लिक कर लेता हूँ। क्लिक करने के बाद में यहाँ पे आपको कुछ इस तरीके का ऑप्शंस आपको नजर आएगा। आपको रिटेलर फ्री मिलेगा, डिस्ट्रीब्यूटर फ्री मिलेगा, मास्टर डिस्ट्रीब्यूटर फ्री मिलेगा, स्टेट हेड आपको फ्री मिलेगा। आपकी चॉइस है कि आप कौन सा यहाँ पर लेने वाले हैं। तो मैंने यहाँ पे फिलहाल रिटेलर सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद में यहाँ पे जो भी नेम है आपका वो चीज़ आपको यहाँ मेंशन करना होगा। तो दोस्तों इस चीज़ का आप ध्यान रखें कि जो भी डिटेल आप मेंशन करें यहाँ पर, ठीक है, वो पूरी तरह सही हो, किसी तरह की कोई गलती ना हो आपसे, ये चीज़ का आप प्रॉपर तरीके से ध्यान रखें। तो सबसे पहले मैं अपना नाम यहाँ मेंशन कर लेता हूँ। इसके बाद मैं लास्ट नेम यहाँ मेंशन कर लेता हूँ, ठीक है। इसके बाद मैं जेंडर यहाँ सेलेक्ट कर लेता हूँ। एड्रेस आप यहाँ पे प्रॉपर एड्रेस मेंशन कर दीजिएगा। इसके बाद में कंट्री यहाँ सेलेक्ट मिलेगी आपको। इसके बाद स्टेट आपको सेलेक्ट करना है। स्टेट के बाद में आपको डिस्ट्रिक्ट आपको सेलेक्ट करना है। इसके बाद में आपसे पिन कोड नंबर पूछा जाएगा, पिन कोड नंबर मेंशन कर देना है। इसके बाद में आपसे ईमेल आईडी पूछी जाएगी, तो ईमेल आईडी आप यहाँ पर मेंशन कर दीजिएगा। तो मैंने ईमेल आईडी यहाँ मेंशन कर दी है। इसके बाद में मोबाइल नंबर आपसे पूछा जाएगा, तो मोबाइल नंबर आपको यहाँ पर मेंशन करना होगा। इसके बाद में आपको मोबाइल नंबर यहाँ मेंशन करना है, तो आपके जो भी मोबाइल नंबर है प्रॉपर तरीके से दस अक्षरों के यहाँ पे आपको लिखने होते हैं। इसके बाद में आधार कार्ड नंबर आपसे पूछा जाता है, आधार कार्ड नंबर यहाँ पे आपको मेंशन करना होता है। इसके बाद में पैन कार्ड नंबर आपसे पूछा जाता है, तो पैन कार्ड नंबर आपको यहाँ मेंशन करना होता है। तो ये सारी डिटेल आप जैसे ही मेंशन करते हैं, मेंशन करने के साथ साथ आपको एक सबमिट का बटन यहाँ नज़र आता है। बस आपको करना क्या है, इस वाले सबमिट बटन पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे आपका रजिस्ट्रेशन यहाँ पे फ्री में सक्सेसफुल हो जाएगा। बस आपको करना क्या है, रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना है। अगर आप चाहते हैं कि यही डिटेल वापस से दोबारा आपको फिल करनी है तो आप रीसेट बटन पे क्लिक कर सकते हैं। इससे क्या होगा कि पूरी डिटेल आप वापस से फिल करने के ऑप्शंस पे आ जाएंगे, लेकिन हमें ऐसा नहीं करना है, हमें सबमिट बटन पे क्लिक करना है। तो हम यहाँ पे सबमिट बटन पे क्लिक कर देते हैं। यहाँ पर ऑप्शन आएगा your request has been successful send your registration. इस तरीके का जब ऑप्शन आपको मिलने वाला है तो उसके बाद में आपकी प्रोसेस आगे बढ़ जाएगी। दोस्तों यहाँ पर आपको मैं बता दूं कि अगर आपका व्हाट्सअप है तो व्हाट्सअप पे आपको यहाँ पे आईडी पासवर्ड, साथ में ईमेल पर आपको आईडी पासवर्ड, साथ में मोबाइल पर आपको आईडी पासवर्ड यहाँ मिलने वाला है। तो देन आपको कुछ समय इसमें लग सकता है, तो आपको एक से दो मिनट वेट करना होगा। जैसे ही आप एक से दो मिनट वेट करेंगे, ओके आपको कर देना है, तो वापस से ये रोटेशन यहाँ पर वापस आ जाएगा। आपको कुछ देर वेट करना है। वेट करने के साथ साथ आपका यूज़र आईडी और पासवर्ड आपको आपके व्हाट्सएप पे मिल जाएगा।
जैसा कि आप लोगों को मैंने बताया कि व्हाट्सअप पे यहाँ पे आपको मिल जाएगा, तो मैं यहाँ पे व्हाट्सअप ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के साथ साथ आप देख सकते हैं डियर यहाँ पे मेरा नाम आ रहा है, प्रॉपर यहाँ पे कंपनी का नाम आ रहा है, रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल, यहाँ आर टी करके आपको आईडी मिलेगी, साथ में पासवर्ड आपको मिल जाते हैं, साथ में पिन आपको मिल जाते हैं। देन कहाँ पर आपको लॉगिन करना है वो ऑप्शन आपको मिल जाता है। इसमें करना क्या होता है, आपको जस्ट क्लिक करना होता है। क्लिक करने के साथ साथ आपका यहाँ पे न्यू टैब ओपन हो जाता है। न्यू टैब ओपन होने के साथ साथ आप देख सकते हैं यहाँ पे यूज़र आईडी और पासवर्ड डालने का ऑप्शन आपको मिल जाता है। तो दोस्तों यहाँ पर यूज़र आईडी में आपको अपनी जो, जो भी यूज़र आईडी है वो मेंशन करनी है। पासवर्ड में जो आपको कंपनी की तरफ से अभी मिला है वो वाला पासवर्ड यहाँ आपको मेंशन करना होता है। तो सबसे पहले हम ये वाली प्रोसेस कंप्लीट कर लेते हैं। यूज़र आईडी पासवर्ड हम यहाँ पे मेंशन कर देते हैं। तो यूज़र आईडी मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ। यहाँ से मैं जैसे ही कॉपी करता हूँ सिंपल यहाँ पे मुझे पेस्ट करने का ऑप्शन मिल जाता है, तो यहाँ पर मैं पेस्ट कर देता हूँ। आप इसे चाहें तो टाइप भी कर सकते हैं, टाइप के जरिए भी आप प्रोसेस आगे बढ़ा सकते हैं। यूज़र आईडी मैंने यहाँ पर डाल दी है। थोड़ा सा ये ध्यान रखें कि यूज़र आईडी में आगे की तरफ बिल्कुल भी स्पेस ना दें, ना ही पीछे की तरफ कोई स्पेस आपको देना है। साथ में पासवर्ड यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है आपको, तो पासवर्ड यहाँ से आप कॉपी कीजिए। पासवर्ड की कॉपी करने के साथ साथ आपको पासवर्ड का ऑप्शन मिल जाएगा। देन आप पासवर्ड यहाँ पर स्लाइड भी कर सकते हैं या टाइप भी आप कर सकते हैं, तो प्रॉपर तरीके से टाइप करके भी आप ये प्रोसेस कर सकते हैं। इस चीज़ का ध्यान रखें पासवर्ड में किसी प्रकार का बैक या फिर स्पेस वगैरह नहीं देना है। लॉगिन पे जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो आपसे पिन पूछा जाता है, तो यहाँ पर आपको पिन भी कंपनी की तरफ से दिया हुआ है, तो यहाँ पर पिन जो आपको मिला हुआ है वो वाला पिन यहाँ पर आपको मेंशन करना है। तो जैसे ही आप यहाँ पिन मेंशन करते हैं, पिन मेंशन करने के साथ साथ वेरीफाई का ऑप्शन आता है। देन आप वेरीफाई पे क्लिक करते हैं। वेरीफाई पे क्लिक करने के साथ साथ आपको आपका यूज़र और पिन आपको चेंज करने का ऑप्शन आपको मिलता है। बहुत ही प्यारा और अच्छा इंटरफेस यहाँ पर आपको नजर आ जाता है। आपकी सर्टिफिकेट वगैरह कैसे यहाँ से डाउनलोड करने हैं वो नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। अभी फिलहाल आपकी आईडी लॉगिन करके और प्रोसेस कंप्लीट करके यहाँ पे मैं बताने जा रहा हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले आपसे पूछा जाता है करंट पासवर्ड। तो जो कंपनी ने पासवर्ड आपको दिया है वही चीज़ आप यहाँ पर आपको डालना होता है। तो सबसे पहले करंट पासवर्ड यहाँ हम मेंशन कर देते हैं। इसके बाद में जो भी आपका, आप खुद के हिसाब से जो भी आप पासवर्ड बनाना चाहते हैं वो पासवर्ड आप यहाँ बना सकते हैं। तो मैं यहाँ पे मेरे जो भी सीक्रेट पासवर्ड है वो चीज़ मैं यहाँ पे अप्लाई कर देता हूँ। तो सीक्रेट पासवर्ड मैंने यहाँ पे अपडेट कर दिया है। ध्यान रहे आपको एक बार ही क्लिक करके एक बार ही अपडेट करना होता है, ऐसा नहीं कि आप बार बार इसे अपडेट करते रहें। तो मैंने यहाँ पे जो पहले मुझे कंपनी की तरफ से पासवर्ड दिया गया था वो मैंने यहाँ मेंशन कर दिया है। इसके अलावा मैंने अपना जो पासवर्ड है, ठीक है, वो यहाँ पे मेंशन कर दिया है, यानी कि मुझे जो रेगुलर यूज़ में लेना है पासवर्ड उसे मैं यहाँ पे मेंशन कर देता हूँ। तो उम्मीद करता हूँ यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। देन सबमिट पे मैं यहाँ क्लिक कर देता हूँ। सबमिट पे क्लिक करने के साथ साथ आपको नजर आ जाएगा तो यहाँ पे पासवर्ड चेंज सक्सेसफुल हो चुका है। अगर आपका सक्सेसफुल हुआ है तो प्रोसेस आगे बढ़ जाएगी। इसके बाद में आपका पिन चेंज करने का ऑप्शन आपको मिलेगा। तो फिलहाल यहाँ पे कंपनी ने जो मुझे पिन दिया है सेवन टू डबल फाइव यहाँ दिया हुआ है।
तो मैं ये चीज़ मेंशन कर देता हूँ। इसके बाद में मैं अपना जो भी पिन है, सीक्रेट पिन, ठीक है, वो पिन यहाँ पे मैं मेंशन कर देता हूँ। तो यहाँ पर मैं मेंशन करने के साथ साथ देन सबमिट पे जैसे ही मैं क्लिक करता हूँ, सबमिट पे क्लिक करने के साथ साथ यहाँ पे मुझे एक बेहतरीन और बहुत ही अच्छा इंटरफेस यहाँ पे आपको नज़र आ जाता है। दोस्तों यहाँ पर आपको सारी सर्विसेज बकायदा यहाँ पे बहुत ही बढ़िया और बहुत ही अच्छे यहाँ पे ऑप्शंस में मिल जाती है। प्रोफाइल में आपको अपनी फ़ोटोज़, सर्टिफिकेट, आइडेंटिटी कार्ड, आपकी KYC complete, mobile change, password change, pin code change, ठीक है। इसके अलावा e wallet, AEPS wallet, AEPS wallet summary, add fund request, list of fund request, service के अंदर recharge, BBPS, UTI registration, UTI coupon, offline service में काफ़ी सारी सर्विसें आपको मिल जाती हैं। फाइनेंस सर्विस की हम बात करें तो डीएमआर यानी कि domestic money transfer, AEPS Aadhaar enable payment system, AEPS pay out यानी कि जो आप इंस्टेंट पे आउट लेना चाहते हैं वो चीज़, एक्सप्रेस पे आउट यानी कि अनलिमिटेड कितना भी पैसा आप ट्रांसफर करें किसी अन्य व्यक्ति के खाते में, वो वाले ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं। साथ में रिपोर्ट में आपको सारी रिपोर्ट्स मिलती है। इंपॉर्टेंट लिंक में जो भी कंपनी के जो अन्य जो लिंक होते हैं वो चीज़ यहाँ पे आपको मिल जाते हैं। तो दोस्तों यहाँ तक आपको चीज़ समझ में आ गई होगी। अब सर्टिफिकेट कैसे डाउनलोड करना है, क्या इसकी प्रोसेस होगी, नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। जल्दी ही मैं आपके साथ जुड़ जाऊंगा। तो उम्मीद करता हूँ यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। अगर आप इसे वापस से लॉगिन करना चाहते हैं तो सिंपल यहाँ पे लॉगआउट का बटन होता है। लॉगआउट करने के बाद में आप जो भी आपका पासवर्ड है वो चीज़ आप यहाँ मेंशन करके अगर आप चाहें तो अपने मोबाइल नंबर से भी यहाँ पर लॉगिन कर सकते हैं। तो मोबाइल नंबर कैसे टाइप करना है, कैसे आपको लॉगिन करना है, इस चीज़ को भी मैं आपको बता देता हूँ। तो मोबाइल नंबर आपको यहाँ टाइप करना है अपने, और उसके बाद में आपका जो भी पासवर्ड है जो आपने बनाया है वो चीज़ यहाँ मेंशन करके आपको लॉगिन क्लिक कर देना है। आप जब आप एक बार आईडी लॉगिन कर लेते हैं तो उसके बाद में आप मोबाइल नंबर से भी लॉगिन कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको बेहतर तरीके से समझ में आ गई होगी।